सब्सक्राइब कीजिए एक्जाम सब के यूट्यूब चैनल को क्योंकि यहां होती है केवल ग्यान की बातें आपकी एक्जाम की बातें सटिकता के साथ देर सही सही पर CBSC ने स्वयम इस बात को महसूस कर लिया कि जिस तरीके से उन्होंने नए नए सब्दों का प्रयोग इस बार के रिजल्ट में किया है वह छात्रों की टेंसन कम करने के बजाए उन्हें और कनफ्यूज कर रहा है इसी को देखते हुए बोर्ड ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें उन्होंने रिजल्ट में आर्टी या इसेंसियल रिपीट से लेकर इन प्रस्नों का भी जवाब दिया है कि आखिर प्राइवेट कैनिडेट्स को प्रैक्टिकल के अंग क्यों नहीं मिले हैं चलिए एक एक करके सीबीए सी के इस नए अस्पस्टि करन पर नजर डालते हैं अगर अब तक आपने हमें फेसबुक, ट्वीटर या इंस्टाग्राम पर जोईन नहीं किया है तो अपने एक्जाम की छोटी से बड़ी जानकारी या अपने एक्जाम से रिलेटेट कोई भी सवाल हमसे पूछने के लिए आज ही इन सोशल मीडिया नेटवर्क्स पर हमसे जूर जाईए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आपके स्क्रिन दोनों ही जगह मौजूद है सी बीए सी ने इस बार एफटी यानि फेल इन थियोरी के बजाए आटी यानि रिपीट इन थियोरी का परियोग किया है इसका मतलब है कि आपको उस विशय के थियोरी पेपर की फिर से परिक्षा देनी होगी इसी परकार एफपी यानि फेल इन प्राक्टिकल के बजाए आरपी यानि रिपीट इन प्राक्टिकल लिखा गया है इसका अर्थ है कि आपको उस विशय में practical फिर से देना होगा CBSE ने पहली बार fail की बजाए result में essential repeat लिखा है इसका मतलब है कि आप इस परिच्छा में fail हुए हो पर CBSE directly इस बात को न कहकर indirectly आपसे यह कह रहा है जिन छात्रों के result में RL लिखा है उनका result इसलिए declare नहीं किया गया है क्योंकि कुछ data board के पास available नहीं है RL का मतलब है result letter result declaration के बाद इस matter को CBSE अलग से देखेगा और जल्द इन results को publish करने की कोशिस करेगा वर्स 2020 में private candidates को practical के marks नहीं मिले है board का कहना है कि इन छात्रों द्वारा theory में प्राप्ट किये गए अंको के नुसार ही practical के marks theory में add कर दिये गए है यानि आपको theory में जो अंक मिले हैं उसी में practical के marks जोड़े गए है और ये marks आपको theory में लाए गए marks के आधार पर मिले है कई छात्रों के result में pass होने के बावजूद capital P लिखा है board का कहना है कि यह एक programming error है और इसे अब ठीक कर लिया गया है आपके marksit में अब यह so नहीं करेगा इसी परकार आपके result में capital G भी programming error है जिसे अब rectify किया जा चुका है class 10 और class 12 के compartment exam को लेकर CBSC ने कहा है कि यह परिक्षा situation सामाने होते ही सरकार से सलाह लेने के बाद करवाई जाएगी मुझे उमीद है CBSC के इस असपश्टी करन से आपको अपने कई प्रस्णों के जवाब अब मिल गए होंगे